कहा जाता है कि बुरे काम का बुरा नतीजा होता है, फिर जुर्म चाहे कितना ही छोटा या कितना ही बड़ा क्यों न हो, एक दिन तो उसका पर्दा फास होता ही है। आज हम आपको एक ऐसे ही शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं जो कभी अपनी पर्सनल जिंदगी के चलते हमेशा सुर्खियों में रहता था और ऐशो आराम की जिंदगी जीता था, लेकिन अब अपने जुर्मों की सजा जेल में काट रहा है। जी हां, हम बात कर रहे हैं गुरमीत राम रहीम की, जिसके पास कभी करोड़ों अरबों रुपयों की अपार संपत्ति थी, लेकिन अब अपने गंदे कारनामों की वजह से जेल की सलाखों के पीछे सजा काट रहा है। साध्वियों से रेप मामले में 20 साल की सजा भुगत रहे गुरमीत राम रहीम इंसा और उनकी मुंह बोली बेटी हनीप्रीत को जेल में लेकर ताज़ा जानकारी सामने आई है। खबरों के मुताबिक राम रहीम और हनीप्रीत दोनों ने अब जेल में रहने की आदत डाल ली है। हनीप्रीत से जेल में मिलने पहुंचे उनके एक करीबी ने नाम न जाहिर करने की शर्त पर इंडिया टुडे को जानकारियां दी। कहा जा रहा है कि जेल के भीतर हनीप्रीत अकेले रहना पसंद करती हैं और भजन कीर्तन से दूर रहती है। शुरू में हनीप्रीत को जेल का खाना अच्छा नहीं लगता था, लेकिन अब उन्हें इस खाने के साथ दिक्कत नहीं होती है। हनीप्रीत को अंबाला सेंट्रल जेल में रखा गया है, जबकि राम रहीम रोहतक के सुनारिया जेल में सजा काट रहे हैं। दो साध्वियों से रेप मामले में 20 साल की सजा भुगत रहे गुरमीत राम रहीम को कैदियों वाली वर्दी दी गई है। जेल के अंदर राम रहीम अनुशासन में काम करते हैं और अच्छा व्यवहार करते देखे गए हैं। उन्हें अभी जेल के भीतर नौसिखिया मजदूर माना जाता है और 20 रुपए की दिहाड़ी मिलती है। अभी तक राम रहीम को रसोई के लिए बने बगीचे में सब्जियां उगाते हुए देखा गया है। नियमित तौर पर कैदियों वाला सफेद कुर्ता और पायजामा पहनने वाले राम रहीम की आठ महीनों में दाढ़ी और बाल ग्रे रंग के हो गए हैं। हाल ही में उनकी मां, पत्नी और बेटे उनसे मिलने आए थे। जेल प्रशासन ने राम रहीम के खाते में हर महीने पाँच हजार रुपये जमा करने की छूट दी है, जिससे वे जेल की कैंटीन से फल और समोसा जैसे स्नैक्स खरीदते हैं। डेरा ने हाल ही में लखनऊ के दो वकीलों तनवीर अहमद मीर और ध्रुव गुप्ता को राम रहीम के बड़े पैमाने पर करीब एक सौ छियासठ पुरुषों तो जबरन बधिया कराने के मामले में बचाव के लिए रखा है। राम रहीम के खिलाफ हत्या दो मामलों की सुनवाई भी पंचकूला में सीबीआई की विशेष अदालत में चल रही है। राम रहीम के वकील मीर और गुप्ता आरुषि हत्याकांड मामले में तलवार दंपत्ति के वकील रह चुके हैं।